हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो लेक्चर के अंदर हम लोग डिस्कस करने वाले हैं Triple Machinery का केस। इससे पहले हमने सिंगल और डबल मशीनरी के केसेस को सॉल्व किया था Depreciation के अंदर। आज हम करने वाले हैं Triple Machinery का। तो नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है इमरान और आप सभी का आपके अपने इस प्यारे से यूट्यूब चैनल COMMERCE ki DUNIYA में दिल से स्वागत करता हूं। तो चलिए शुरू करते हैं आज के अपने इस प्यारे से वीडियो लेक्चर को। तो चलिए दोस्तों, आज का जो हमारा टॉपिक है वो कोई मशीनरी का नहीं है, बल्कि किसका लिया है हमने एग्जांपल, वैन का लिया है। ये आपकी बुक टी एस ग्रेवाल का क्वेश्चन है, इलेवंथ क्लास का क्वेश्चन नंबर सेवन। तो पढ़ते हैं इसको, क्या लिखा हुआ है। A van was purchased on first April 2016, यानी कि आपने एक वैन खरीदी है फर्स्ट अप्रैल 2016 को। कितने की खरीदी है? साठ हजार रुपए की खरीदी है। And five thousand was spent on its repair, और इसको रिपेयर के लिए आपने पाँच हज़ार रुपये इस पर खर्च कर दिए हैं। तो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। आगे क्या लिखा है, on first October 2017 another van was purchased for 70,000, यानी कि एक और वैन आपने परचेज करी है, लेकिन अब ये करी है आपने फर्स्ट अक्टूबर 2017 को, यानी कि अगले साल अक्टूबर के अंदर। वो कितने खरीदी है? सत्तर हज़ार रुपये की आपने खरीदी है। आगे लिखा है on first April 2018 the first van purchased on first April 2016 was sold 45,000 rupees. ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। यानी कि इन्होंने ये कहा है जो आपने फर्स्ट, अ, अप्रैल 2016 को जो वैन खरीदी थी, अब आप उसे क्या कर रहे हो, सोल्ड, यानी कि बेच रहे हो, आपने बेच दी है वो पैंतालीस हजार रुपए की। And a new van costing one lakh seventy thousand was purchased on the same date. ठीक है, तो उसी डेट में आपने क्या कर लिया है, जिस डेट में आपने बेचा है 2018 फर्स्ट अप्रैल को आपने एक मशीनरी बेची है पैंतालीस हजार रुपए की, और उसी डेट में एक थर्ड वैन आपने क्या कर ली है, खरीद ली है, जिसकी कीमत है कितनी, एक लाख सत्तर हजार रुपए है। चलिए बात समझ में आ गई। आगे क्या लिखा है, show the van account from 2016 to 17 to 18-19, यानी कि कुल मिलाकर के तीन साल का हमें वैन अकाउंट बना के दिखाना है, क्योंकि 16 से लेकर के 19 तक जो हो जाते हैं हमारे तीन साल हो जाते हैं, तो तीन साल का हमें क्या दिखाना है, एक वैन अकाउंट दिखाना है। आगे लिखा है on the basis of straight line method, यानी कि एस एल एम मेथड हम अप्लाई करने वाले हैं इसके अंदर। If the rate of depreciation charge is 10%, जो रेट ऑफ Depreciation है वो कितना है जी, 10% हम चार्ज करेंगे। ठीक है, आगे लिखा है assume that books are close thirty first March every year, यानी कि जो बुक क्लोज हो रही है हर साल 31 मार्च को आपकी बुक क्या हो रही है, क्लोज हो रही है। तो बहुत ही पेशेंस के साथ, आराम के साथ इस क्वेश्चन को हम आज सॉल्व करने वाले हैं और आपको समझाने की भी कोशिश करेंगे, ठीक है ना।
तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम एक फॉर्मेट बना लेंगे किस चीज़ का, वैन अकाउंट का। तो फॉर्मेट मैंने ऑलरेडी आप लोगों के लिए तैयार किया हुआ था, तो ऊपर लिख देंगे हम वैन अकाउंट। जब भी कोई भी एसेट का आप अकाउंट बनाओगे, चाहे फिर वो मशीनरी हो, वैन हो या कोई भी चीज़ हो, ऊपर टाइटल में क्या डाल देना है, जिस चीज़ का आप अकाउंट बना रहे हो। तो हर बार हमने पिछले क्वेश्चनों में देखा था कि मशीनरी अकाउंट बना रहे हैं तो हमने मशीनरी लिख दिया था। इस बार क्या है, वैन अकाउंट है, तो हम वैन अकाउंट लिख देंगे ऊपर। इसके बाद वही basic format, date particular amount और डेट पर्टिकुलर अमाउंट वो क्रेडिट साइड हो जाएगी और ये डेबिट साइड हो जाएगी। तो चलिए शुरू करते हैं इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए, ठीक है। तो इस क्वेश्चन के अंदर सबसे पहली बात जो है, आपने फर्स्ट अप्रैल 2016 को एक वैन खरीदी है साठ हज़ार रुपये की और इंस्टॉलेशन चार्ज कितना है, पाँच हज़ार रुपये। तो चलिए लिख दीजिए इसी चीज़ को। जर्नल एंट्री भी मैंने पिछले वीडियो लेक्चर के अंदर डिस्कस करी थी। जब भी कोई एसेट खरीदते हो तो एसेट अकाउंट डेबिट हो जाता है, टू टू क्या होगा, टू होगा बैंक अकाउंट, ठीक है ना। तो हम क्या लिख देंगे यहाँ पे, टू बैंक अकाउंट, ठीक है। कितना आ जाएगा जी, साठ हजार रुपये आ जाएगा, साठ हजार रुपये का खरीदा है। इसके बाद उन्होंने इसको क्या करा था, रिपेयर करवाया था। कितने का करवाया था, पांच हजार रुपये का। तो पांच हजार रुपये क्या कर देंगे, और लिख देंगे इसके अंदर। तो पांच हजार रुपये लिख दिया हमने। यहाँ पे आप लिख भी सकते हो कि ये जो चार्ज है किस चीज़ का है, रिपेयर का है, ठीक है। कैसा चार्ज है दोस्तों ये, ये रिपेयर चार्ज है। तो इस तरीके से आप इसे दिखा सकते हैं। चलिए ये बात हो गई। क्या इस साल कोई और एक्टिविटी हो रही है, क्या कोई और काम हो रहा है? आगे देखते हैं, जो नई वैन आपने खरीदी थी वो एक अक्टूबर 2017 को खरीदी है। तो हमारा जो बन रहा है ये अक्टूबर है, ध्यान दो क्या लिखा है, ये अक्टूबर लिखा है। और जब हमारा Accounting पीरियड खत्म हो जाएगा वो तो थर्टी फर्स्ट मार्च को ही खत्म हो जाएगा। तो हम क्या करेंगे, ये जो हमारा डेट था, ये डेट थी हमारी 2016 अप्रैल फर्स्ट की थी, ठीक है। तो जब क्लोजिंग डेट आएगी वो क्या आएगी, ये आ जाएगी आपकी 2017 मार्च थर्टी फर्स्ट। इस तरीके से हम लिख देंगे। अब इसके अंदर होगा क्या कि पूरे साल जब वैन यूज होगी तो इस पे चार्ज होगा Depreciation, ठीक है। तो Depreciation की एंट्री क्या बनती है, Depreciation बाय Depreciation अकाउंट लिख देंगे हम यहाँ पर। क्या लिख देंगे, by depreciation account, by depreciation account. आप पूरा लिख लेना, मैं पूरा नहीं लिख रहा हूँ। Depreciation चार्ज कैसे करोगे आप, चलिए इसके लिए मैं एक छोटा सा वर्किंग नोट बना देता हूँ इसके नीचे ही, ठीक है ना। ये क्या हो जाएगा, वर्किंग नोट नंबर वन हो जाएगा। अब जो वैन की कॉस्ट है आपकी, वैन की कॉस्ट कितनी है, वो है जी पैंसठ हज़ार टोटल, क्योंकि साठ हज़ार की वैन थी और पाँच हज़ार रुपये रिपेयर के लिए खर्च करे आपने, तो टोटल जो वैन पड़ गई हमें कितने की पड़ गई, पैंसठ हज़ार की पड़ गई। और टेन परसेंट इस पर क्या है, Depreciation है।
तो Depreciation क्या करते हैं जी, माइनस करते हैं depreciation at the rate ten percent. तो टेन परसेंट जब आप निकालोगे तो एक जीरो कम हो जाएगी, यानी कि पैंसठ सौ रुपये हो जाएगा। या कितना हो जाएगा, पैंसठ सौ रुपये हो जाएगा। तो Depreciation कितना हो जाएगा आपका, पैंसठ सौ रुपये हो जाएगा। वो भी पूरे साल का होगा तो हम पूरे साल का लिखेंगे, लेकिन मंथ आप बहुत ध्यान रखेंगे। कभी-कभी वैन जो खरीदी जाती है वो बीच मंथ में भी खरीद ली जाती है, लेकिन ये फर्स्ट है तो ये फर्स्ट अप्रैल को ही खरीदी गई है, तो यहाँ पर हम लिख देंगे पैंसठ सौ रुपये। ये क्या हो जाएगा दोस्तों, इसका Depreciation हो जाएगा। अब इसके बाद कोई और एक्टिविटी तो हुई नहीं है इकतीस मार्च तक, तो हम क्या कर देंगे, इसको बस टैली कर देंगे। टैली बोले तो यहाँ लिख देंगे हम पैंसठ हज़ार और यहाँ भी हम कितना लिख देंगे दोस्तों, पैंसठ हज़ार लिख देंगे। लेकिन आप कहोगे कि वो तो जी पैंसठ सौ है, यहाँ पैंसठ हज़ार है, तो चलिए कोई बात नहीं, ये आपका आ जाएगा क्लोजिंग बैलेंस, यानी कि इकतीस मार्च को आपकी जो वैन है कितने की बचेगी। तो यहाँ सब्ट्रैक्ट कर दो आप इसे, यहाँ बचेगा आपका अट्ठावन पाँच सौ। कितना बचेगा जी, अट्ठावन हज़ार पाँच सौ की वैन बचेगी आपकी कब, at the end of the year. ठीक है, हम इसे लिखेंगे बाय बैलेंस सी डी। तो बैलेंस जो आ जाएगा आपका कितना आ जाएगा, अट्ठावन हज़ार पाँच सौ आ जाएगा। ठीक है, यानी कि वैन जो होगी इकतीस मार्च को आपकी कितने की बचेगी, अट्ठावन हज़ार पाँच सौ रुपये की बचने वाली है। ठीक है, और कोई एक्टिविटी नहीं हुई थी। अब अगले साल की अगर हम बात करें तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, टू थाउजेंड सेवनटीन आ जाएगा, और मार्च के बाद जो अगला दिन आता है वो क्या आता है, थर्टी फर्स्ट मार्च के बाद जो आएगा वो क्या आएगा, फर्स्ट अप्रैल आएगा। तो फर्स्ट अप्रैल को जो मशीनरी की कीमत बचेगी उसे हम कैसे लिखेंगे, हम लिखेंगे टू बैलेंस बी डी। तो बी डी करके हम कितना लिख देंगे, अट्ठावन हज़ार पाँच सौ रुपये लिख देंगे। ठीक है जी, ये बात भी समझ में आ गई। अब हमें क्या करना है, इस साल देखना है कि क्या-क्या एक्टिविटी हुई है। ठीक है, तो सेवनटीन में आपने एक मशीनरी थी, ठीक है, फर्स्ट अक्टूबर 2017 को एक मशीनरी आपने क्या करा है और ख़रीदा है, कितने की, सत्तर हज़ार रुपये की। ठीक है, फर्स्ट अक्टूबर 2017 को एक वैन खरीदी सत्तर हज़ार की, तो आप इसकी भी पोस्टिंग कर देंगे। कैसे करेंगे जी, यहाँ पे लिख देना आप अक्टूबर फर्स्ट, और जब मशीनरी खरीदी है तो हम क्या लिखेंगे, टू बैंक अकाउंट। ठीक है, यहाँ कितना आ जाएगा जी, सत्तर हज़ार रुपये आ जाने वाला है। इसे हम लिखेंगे वी टू से और इसे हम दिखा देंगे वी वन से। अभी तक हमने नहीं लिखा था क्योंकि एक ही वैन थी, लेकिन अब दो हो गई है तो हमने वी टू लिख करके इसे दिखा दिया। अब देखिए जो वैन है हमारी कितने की हो गई है, ये हो गई है, इसे जोड़ देंगे हम पाँच सौ ये आ जाएगा, यानी कि एक लाख अट्ठाईस हज़ार पाँच सौ की वैन हो गई है हमारी फर्म के अंदर।
तो दोस्तों अब जो वैन की कीमत आ गई हमारी कितनी आ गई है, एक लाख अट्ठाईस हज़ार पाँच सौ रुपये आ गई है। लेकिन अब हम देखेंगे कि 2017 अप्रैल की थी है और अब हम आ जाएंगे 2018 पे, और वो भी कौन से मंथ पे आ जाएंगे दोस्तों, मार्च थर्टी फर्स्ट पे आ जाएंगे। तो मार्च थर्टी फर्स्ट से पहले पहले कोई एक्टिविटी नहीं हुई थी। देख लीजिए आप क्वेश्चन के अंदर जो मशीनरी बेची गई है फर्स्ट अप्रैल 2018 को बेची गई है, यानी कि अगले दिन हुआ है ये काम, लेकिन उस तक यानी कि मार्च तक कोई एक्टिविटी नहीं हुई थी। तो इसके अंदर हम बस क्लोजिंग बैलेंस निकाल देंगे और DEPRECIATION चार्ज कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे जो DEPRECIATION चार्ज करने का तरीका है वो क्या, कैसे लिखेंगे हम, बाय DEPRECIATION अकाउंट, ठीक है ना। यहाँ पे हम लिख देंगे वी वन यानी कि वैन वन, और ये क्या हो जाएगा वी टू यानी कि वैन टू। अब बात करते हैं DEPRECIATION की, क्योंकि Straight Line Method है तो DEPRECIATION तो उतना ही चार्ज होने वाला है। तो फर्स्ट वैन पे जो चार्ज हुआ था पिछली बार कितना हुआ था, पैंसठ सौ हुआ था, तो यहाँ पे भी कितना होने वाला है, पैंसठ सौ रुपये होने वाला है, ठीक है जी, ये बात समझ में आ गई। अब बात करते हैं वैन टू, ये तो भैया फर्स्ट अक्टूबर को खरीदी गई है, तो जो वैन फर्स्ट अक्टूबर को खरीदी गई है उस पर पूरे साल का DEPRECIATION थोड़ा लगेगा, कितना लगेगा, केवल छह मंथ का लगेगा, ठीक है, सिक्स मंथ का। क्यों लगेगा, क्योंकि अक्टूबर से लेकर के इकतीस मार्च तक का आपको देखना है, तो ये हो जाते हैं छः महीने। तो सत्तर हज़ार का आप DEPRECIATION निकाल लो। यहाँ पे हम लिख देंगे वर्किंग नोट नंबर क्या है, ये वर्किंग नोट नंबर आपका क्या हो जाएगा, टू हो जाएगा। जो आपकी वैन थी दोस्तों वो कितने की थी, सत्तर हज़ार रुपये की थी, ठीक है। और अगर मैं DEPRECIATION की बात करूँ तो DEPRECIATION कैसे चार्ज करोगे आप, आप लिखना सत्तर हज़ार इंटू में टेन परसेंट यानी कि टेन डिवाइडेड बाय हंड्रेड, और चूंकि सिक्स मंथ के लिए निकालना है तो आप क्या कर दोगे, सिक्स बाय ट्वेल्व कर दोगे। अगर सेवन मंथ होते तो सेवन बाय ट्वेल्व करते, एट मंथ होते तो एट बाय ट्वेल्व करते। तो हम क्या करेंगे, सिक्स वन जा सिक्स, सिक्स टू जा ट्वेल्व, दो जीरो से ये दो जीरो क्या हो गई, कैंसिल हो गई, और सेवन वन जा सेवन, सॉरी टू वन जा टू, और ये आ जाएगा थर्टी फाइव, ठीक है। दो जीरो बच गई यानी कि पैंतीस सौ रुपये। कितना आ गया दोस्तों, पैंतीस सौ रुपये आ गया हमारा क्या, DEPRECIATION सेकंड वैन का। तो यहाँ पे हम कितना लिख देंगे, पैंतीस सौ रुपये लिख देंगे। बहुत अच्छी बात है। अब आप क्या करो, साढ़े छः हज़ार और पैंतीस सौ इन दोनों का टोटल यहाँ लिख दो, ताकि हमें पता लग जाए कि जो टोटल DEPRECIATION हुआ है वो कितना हुआ है, ठीक है। ये हो जाएगा आपका दस हज़ार रुपये। कितना हो जाएगा दोस्तों, दस हज़ार रुपये टोटल DEPRECIATION हो जाएगा। लेकिन इतनी वैल्यू कम होने के बाद एंड ऑफ द ईयर आपकी वैन की कीमत क्या बची, वो आप कैसे लिखोगे, आप लिखना है यहाँ पे बाय बैलेंस सीडी, सीडी लिख करके, सीडी का मतलब कैरी डाउन। अब आप वैन वन की वैल्यू लिख दो और वैन टू की भी वैल्यू लिख दो, वो क्या कैसे आने वाली है, देखिए वी वन यानी कि जो आपकी वैन थी वो फर्स्ट अप्रैल को कितने की थी, अट्ठावन हज़ार पाँच सौ की थी। तो अट्ठावन हज़ार पाँच सौ में से आप सब्ट्रैक्ट कर देंगे हम इसका DEPRECIATION, क्या कर देंगे, इसका DEPRECIATION क्या कर देंगे, सब्ट्रैक्ट कर देंगे अट्ठावन हज़ार पाँच सौ और माइनस कर देंगे दोस्तों कितना, पैंसठ सौ, माइनस कर देंगे पैंसठ सौ, तो ये आ जाएगा बावन हज़ार। कितना आ जाएगा, बावन हज़ार की मशीनरी सॉरी वैन बचेगी आपकी फर्स्ट वाली। और सेकंड की अगर मैं बात करूं तो ये सत्तर हज़ार रुपये की थी, तो सत्तर हज़ार माइनस कर देंगे कितना, पैंतीस सौ, तो ये आ जाएगा आपका सिक्सटी सिक्स थाउजेंड फाइव हंड्रेड, यानी कि छियासठ हज़ार पाँच सौ आपका क्या हो जाएगा, सेकंड वैन हो जाएगी। और अगर मैं टोटल की बात करूं तो छियासठ हज़ार पाँच सौ और प्लस बावन हज़ार, ये आपका बन जाता है दोस्तों एक लाख अट्ठारह हज़ार पाँच सौ। कितना हो जाएगा, एक लाख अट्ठारह हज़ार पाँच सौ। तो इस तरीके से ये क्लोजिंग वैल्यू बचेगी आपकी किस चीज़ की, वैन की। अब आप ध्यान से देखना कि जब एक लाख अट्ठारह हज़ार पाँच सौ को आप टोटल जोड़ोगे किससे, दस हज़ार से, तो ये कितना हो जाएगा, एक लाख अट्ठाईस हज़ार पाँच सौ हो जाएगा। और हमारा यहाँ भी कितना है स्टार्टिंग में एक लाख अट्ठाईस हज़ार पाँच सौ। इसका मतलब क्या है कि हमने सवाल सही करा है। सेकेंड ईयर का आपका क्या हो चुका है, फाइनल हो चुका है। ये थोड़ा सा ऊपर नीचे हो गया है, चलिए मैं बराबर कर ही देता हूँ, वरना आप लोग कहोगे कमेंट में कि इक्वल नहीं आ रहा है। तो इसके इक्विवेलेंट लिखते हैं बिल्कुल हम, ठीक है ना। तो यहाँ भी आप कितना लिख दो, एक लाख अट्ठाईस हज़ार पाँच सौ लिख दो। तो ये हो गया आपका सेकंड ईयर का। अब बात करते हैं थर्ड ईयर की। तो थर्ड ईयर को फिर से ये बैलेंस क्या हो जाएगा, ओपनिंग बैलेंस बन जाएगा। यहाँ पे ईयर क्या चल रहा था, 2018 चल रहा था, तो यहाँ भी 2018 ही रहेगा क्योंकि अगला दिन चेंज हो रहा है खाली। यानी कि ये हो जाएगा अप्रैल फर्स्ट को टू बैलेंस बीडी, यानी कि ओपनिंग बैलेंस जो दिखेगा कितना दिखेगा जी, बावन हज़ार दिखेगा। किसका, वी वन का दिखेगा आपको बावन हज़ार, और वी टू का आपको कितना दिखने वाला है दोस्तों, ये दिखेगा छियासठ हज़ार पाँच सौ, छियासठ हज़ार पाँच सौ। और अगर मैं टोटल की बात करूँ तो कितना आएगा, एक लाख अट्ठारह हज़ार पाँच सौ, एक लाख अट्ठारह हज़ार पाँच सौ। तो इस तरीके से ये आपका ओपनिंग बैलेंस आ गया है। अब बात करते हैं कि कौन सी और एक्टिविटी हुई थी। तो देखिए एक अप्रैल को 2018 को जो वैन फर्स्ट थी वो आपने बेच दी है कितने की, पैंतालीस हज़ार रुपये की बेच दी है दोस्तों, ठीक है। और ये कह रहा है एक न्यू वैन और खरीदी है एक लाख सत्तर हज़ार की, उसी दिन खरीदी है, तो ठीक है। तो पहले जो खरीदी है उसकी एंट्री मार देते हैं हम लोग, ठीक है ना। यानी कि यहाँ पे हम क्या लिख देंगे, फर्स्ट अप्रैल तो लिखा हुआ ही है हमारा, हम लिख देंगे to bank account, to bank account करके हम कितना लिख देंगे, एक लाख सत्तर हज़ार, ठीक है जी। ये जो हो जाएगी हमारी वैन थ्री हो जाएगी। आप थ्री का एक नोटेशन दे देना ताकि एग्जामिनर को पता लग जाए कि ये जो वैल्यू आई है किसकी आई है, ये वैन थ्री की आई है एक लाख सत्तर हज़ार की, ठीक है, लिख दिया हमने। अब इसके बाद एक जो मशीनरी आपने बेची थी पहले उसका पूरा सॉल्यूशन देख लो आप क्या होने वाला है। भाई पैंतालीस हज़ार की बेची है आपने, तो आप यहाँ क्या लिख दोगे, सबसे पहले यहाँ पे डेट डाल देना आप, टू थाउजेंड क्या है ये एटीन ही रहने वाला है, ठीक है, क्योंकि फर्स्ट अप्रैल को ही बेची है। तो आप यहाँ क्या लिख दो, अप्रैल फर्स्ट को क्या बेचा है आपने, वैन बेची है, तो हम यहाँ क्या लिख देंगे, बाय बैंक अकाउंट, ठीक है, बाय बैंक अकाउंट। आपने क्या करा है, सेल करा है, तो आप ब्रैकेट में लिख भी देना सेल करा है आपने। कितने की बेची है मशीनरी, सॉरी वैन, वैन बेची है आपने फोर्टी फाइव थाउजेंड रुपये की वैन बेची है, तो पैंतालीस हज़ार रुपये हम लिख देंगे इस तरीके से। अब इसके बाद देख लेंगे कि भाई इस पर Depreciation कितना चार्ज होगा, क्योंकि इसे बेचा है फर्स्ट अप्रैल में। तो एक बात बताइए भाई, Depreciation जो चार्ज हो रहा था इसका हमारा इकतीस मार्च तक का वैन वन का पैंसठ सौ रुपये हो रहा था, और वो तो हमने दिखा भी दिया था। क्या अब एक दिन के लिए Depreciation दिखाने की आवश्यकता है? तो जवाब होगा नहीं, इस पे आप Depreciation मत चार्ज करो। लेकिन हाँ, यही वैन अगर दो तीन महीने बाद बेची होती तो वो दो तीन महीने का हम यहाँ पे क्या लगाते, Depreciation लगाते, ठीक है ना। अब हम क्या करेंगे, इस एक्टिविटी को या इस ट्रांजैक्शन को करने से हमें प्रॉफिट हुआ या लॉस हुआ उस बात को हम जानेंगे। अगर हमारा लॉस होगा तो हम क्रेडिट साइड में लिखेंगे, और अगर हमारा प्रॉफिट होगा तो हम उसे डेबिट साइड में लिखेंगे। तो चलिए देखते हैं कि हमें प्रॉफिट हुआ या लॉस हुआ। तो देखिए सुनिए, वैन जो आपने खरीदी थी वी वन, वो कितने की खरीदी थी, पैंसठ हज़ार रुपये की, ठीक है जी, हमने लिख दिया पैंसठ हज़ार रुपये। अब फर्स्ट ईयर जो Depreciation लगा था वो कितना लगा था, फर्स्ट ईयर Depreciation टेन परसेंट लगा था, यानी कि पैंसठ सौ रुपये लगा था। तो पैंसठ सौ रुपये से हम क्या कर देंगे, इसे कम करेंगे, ठीक है ना। इसके बाद में और भी देख लेते हैं, जो सेकंड ईयर Depreciation लगा था वो कितना लगा था। सेकंड ईयर Depreciation अगेन मेरा सिक्सटी फाइव हंड्रेड ही लगा था, क्योंकि Straight Line Method है। इसके बाद मैंने इस मशीनरी को बेचा है, तो छः दूनी बारह और एक तेरह, यानी कि तेरह हज़ार रुपये में क्या कर दूंगा, सब्ट्रैक्ट कर दूंगा। तो पैंसठ हज़ार की वैन थी, माइनस तेरह हज़ार रुपये मैंने क्या कर दिया, इसमें से सब्ट्रैक्ट कर दिया, तो ये आ जाएगा बावन हज़ार रुपये। कितना आ गया दोस्तों, बावन हज़ार रुपये की मेरी वैन बची थी, ठीक है। कब बची थी, ये बची थी मेरी इकतीस मार्च को, ठीक है ना। लेकिन अब मेरे, मैंने क्या करा है, इस बावन हज़ार की वैन को बेच दिया। कितने में बेच दिया, ये बेच दिया दोस्तों मैंने पैंतालीस हज़ार रुपये में। कितने में बेच दी, पैंतालीस हज़ार रुपये में। तो एक बात बताइए, पैंतालीस हज़ार तो कम होता है, बावन हज़ार ज़्यादा होता है, यानी कि ज़्यादा की चीज़ को आपने कम में बेच दिया, आपका लॉस हो गया दोस्तों। लॉस कितना का हो जाएगा, आप इसे क्या कर दो, सब्ट्रैक्ट कर दो, ये आपका कितना बच जाएगा, सात हज़ार, यानी कि सात हज़ार रुपये का क्या दिखेगा आपको, लॉस दिखने वाला है इस ट्रांजैक्शन के बाद। और लॉस को हम कहाँ रेफर करेंगे, यहाँ रेफर करेंगे। और कैसे लिखेंगे, हम लिखेंगे by profit and loss account, ठीक है। आपने क्या करा है, सेल करा है, तो आप यहाँ लिख देना सेल, लॉस ऑन सेल लिख दो, ज़्यादा अच्छा रहेगा, ठीक है ना।
या ऐसा करो आप लॉस मत लिखो, वो इसलिए क्योंकि मैंने पिछले वीडियो लेक्चर के अंदर भी बताया था कि प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट अगर क्या हो रहा है, इधर आ रहा है तो वो क्या होगा, लॉस ही होगा। ये एक नोटिफिकेशन ऑलरेडी होती है, ठीक है ना। तो आपको लॉस चमकाने की जरूरत नहीं है, आप खाली प्रॉफिट एंड लॉस लिख करके सेल लिख देना। और जो लॉस हुआ है आपका कितना हुआ है, सेवन थाउजेंड रुपीज़ का हुआ है, तो आप यहाँ क्या लिख देना, सेवन थाउजेंड रुपीज़ लिख देना। तो ठीक है, यानी कि मशीनरी आपने बेची पैंतालीस हज़ार की और लॉस हो गया आपको कितना, सात हज़ार रुपये का। Depreciation कुछ चार्ज इस पर होगा नहीं, तो इसकी कहानी यहाँ क्या हो जाती है, ख़त्म हो जाती है। अब आप कहोगे क्या सवाल खत्म हो गया? जी नहीं, अभी तो बहुत ही इंपॉर्टेंट बात बाकी है। क्या बाकी है? जो आपकी वी टू और वी थ्री जो है इसका Depreciation तो लगेगा भाई, राइट ऑफ तो ये हुई है ना हमारी, खत्म तो ये वाली हुई है वी वन. तो अब वी टू और वी थ्री को हम क्या करेंगे, कैलकुलेट कर लेंगे, लेकिन डेट का ध्यान रखना। अब जो डेट डलेगी वो क्या डलेगी, टू थाउजेंड, यहाँ एटीन थी ना फर्स्ट अप्रैल, अब यहाँ क्या आ जाएगा, एटीन के बाद नाइनटीन आ जाएगा। कितना आ जाएगा यहाँ पे, इस बात का ध्यान रखना, टू थाउजेंड नाइनटीन आ जाएगा यहाँ पे। और यहाँ हम जो लिखने वाले हैं क्या लिखेंगे, मार्च थर्टी फर्स्ट। क्या लिखेंगे, मार्च थर्टी फर्स्ट। तो मार्च थर्टी फर्स्ट को जो आपका बैलेंस होगा, पहले Depreciation लिखेंगे फिर बैलेंस लिखेंगे, तो हम यहाँ लिख देंगे बाय Depreciation अकाउंट, ठीक है ना। वी वन का भी लिख दो और वी टू का भी लिख दो। वी सॉरी वी वन आपकी बिक चुकी है, वी टू का लिख दो और वी थ्री का लिख दो। अच्छा एक बात बताइए, वी टू यानी कि जो हमारी मशीनरी थी छियासठ हज़ार पाँच सौ की बची थी, ये देखिए आपने खरीदी कितने की थी, सत्तर हज़ार की खरीदी थी, तो सत्तर हज़ार का आप निकालेंगे हम टेन परसेंट, ना कि इसका, क्योंकि ये Straight Line Method है। तो जो हमारा ओपनिंग बैलेंस होता है उसी पे हम क्या करते हैं, बार बार Depreciation लगाते हैं। पिछली बार हमारा Depreciation इसका कितना आया था दोस्तों, पैंतीस सौ रुपये आया था, ठीक है ना, लेकिन वो छः महीने का था, ये बात ध्यान रखना है। इस बार जो Depreciation लगाएंगे हम कितना लगाएंगे भाई, सत्तर हज़ार रुपये लगाएंगे, पूरा टेन परसेंट लगाएंगे, तो यानी कि सात हज़ार रुपये आ जाएगा। और यहाँ पे भी अगर साढ़े तीन का डबल करोगे तो कितना होगा, सात ही हज़ार होगा। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ कि Depreciation जो आएगा कितना आएगा, सात हज़ार रुपये आएगा वैन टू का। और वैन थ्री की बात करूँ तो ये मैंने कब खरीदी है, ये खरीदी है फर्स्ट अप्रैल को, ठीक है ना। तो फर्स्ट अप्रैल को खरीदी, चाहे हो तो आप यहाँ भी डेट डाल दो, फर्स्ट अप्रैल को खरीदी है और ये थर्टी फर्स्ट मार्च है, तो यानी कि पूरे साल इस्तेमाल हुई होगी। तो एक लाख सत्तर हज़ार का टेन परसेंट कितना हो जाएगा, सत्रह हज़ार हो जाएगा। तो सत्रह हज़ार आप यहाँ लिख दो। टेन परसेंट निकालने का बहुत ही ईजी तरीका होता है, बस लास्ट में से आपको एक ज़ीरो क्या करना होता है, हटाना होता है। नहीं पता तो चलो मैं यहाँ एक बार बता देता हूँ करके, भाई एक लाख सत्तर हज़ार का टेन परसेंट, तो ये जीरो से ये जीरो कैंसिल हो जाएगी और ये जीरो ना इस वाली वैल्यू का खाली एक जीरो खत्म करता है। तो इस वजह से मैं बार बार ओरली कर रहा हूँ कि यहाँ पे कितना आ जाएगा, सत्रह हज़ार रुपये आने वाला है Depreciation का। तो इस तरीके से आप भी लिख सकते हो। ये रफ था तो मैं इसे हटा देता हूँ, ठीक है ना, मैंने हटा दिया। अब देखिए आपने Depreciation चार्ज कर दिया, लेकिन एंड ऑफ द ईयर इन दोनों की वैल्यू कितनी बची है ये भी आपको दिखाना पड़ेगा। वो कैसे दिखाओगे आप, आप लिखना बाय बैलेंस सीडी, यानी कि क्लोजिंग बैलेंस आपको दिखाना पड़ेगा। वो किस तरीके से दिखाओगे आप कि भाई देखो मैं कैलकुलेट करके दिखाता हूँ आपको कि वी टू जो थी हमारी छियासठ हज़ार पाँच सौ की थी, छियासठ हज़ार पाँच सौ की, और सात हज़ार रुपये और डिडक्ट हो जाएंगे इसमें से एंड ऑफ द ईयर, तो ये बचेगा फिफ्टी नाइन फाइव हंड्रेड। तो हम यहाँ लिख देंगे वी टू जो बचेगा फिफ्टी नाइन फाइव हंड्रेड, ये वी टू हो जाएगा। और अगर मैं वी थ्री की बात करूँ यानी कि वैन थ्री की, तो ये एक लाख सत्तर हज़ार की थी और साल के अंत में सत्रह हज़ार रुपये कम हो गए, तो ये बच जाता है एक लाख तिरपन हज़ार। कितना आ जाएगा, एक लाख तिरपन हज़ार। इस तरीके से ये कैलकुलेट किया जाएगा, ठीक है ना। तो अब देखिए कि ये आपका क्लोजिंग बैलेंस आ गया, ये DEPRECIATION आ गया। अब आप इसे टैली कर सकते हो, क्या कर सकते हो, टैली कर सकते हो। ये जगह थोड़ी कम पड़ रही है, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन मैं बोल भी रहा हूँ ऑलरेडी भाई एक लाख सत्तर हज़ार प्लस एक लाख अट्ठारह हज़ार पाँच सौ, ये आ जाता है दो लाख अट्ठासी हज़ार, दो लाख अट्ठासी हज़ार पाँच सौ। अब यहाँ देख लो क्या आपका दो लाख अट्ठासी हज़ार पाँच सौ आ रहा है। पहले जो क्लोजिंग बैलेंस है इसे भी वहाँ लिख लेना, ठीक है ना। तो क्लोजिंग बैलेंस और DEPRECIATION हमारा कितना कितना आ रहा है भाई, सत्रह हज़ार प्लस सात हज़ार, ये जो आएगा इन दोनों का टोटल जो आएगा वो मेरा कितना आएगा, चौबीस हज़ार आएगा। तो ये DEPRECIATION की वैल्यू मैं यहाँ लिख दूंगा चौबीस हज़ार। ठीक है सर जी, समझ में आ गई बात। इसके बाद में जो हमने ये करा था क्लोजिंग बैलेंस जो था fifty nine five hundred plus one fifty three triple zero, ये आ जाएगा दो लाख बारह हज़ार, दो लाख बारह हज़ार पाँच सौ, दो लाख बारह हज़ार पाँच सौ। ठीक है जी, कोई दिक्कत नहीं है, दो लाख बारह हज़ार पाँच सौ मैंने ये लिख दिया। अब मैं टोटलिंग की बात करता हूँ, अगर मेरा ये इक्वल आ जाता है तो इसका मतलब क्या है कि मेरा आंसर बिल्कुल सही है। तो दो लाख बारह हज़ार पाँच सौ प्लस चौबीस हज़ार प्लस सात हज़ार और प्लस पैंतालीस हज़ार, तो ये आ जाता है दो लाख अट्ठासी हज़ार पाँच सौ। और यहाँ भी कितना है, दो लाख अट्ठासी हज़ार पाँच सौ। तो इसका मतलब समझ रहे हो आप, इसका मतलब ये है कि हमने सक्सेसफुली इस क्वेश्चन को कंप्लीट कर लिया है। दो लाख अट्ठासी हज़ार पाँच सौ मैंने यहाँ भी लिख दिया है। थोड़ा ओवर राइटिंग हो गई थी तो मैं इसे करेक्ट कर देता हूँ, अब ठीक है। तो दो लाख अट्ठासी हज़ार पाँच सौ आ गया है हमारा इकतीस मार्च दो हज़ार उन्नीस को, ठीक है। अब देखिए एक चीज़ और, यहाँ पे जो हमें अकाउंट बनाना था दो हज़ार सोलह से सत्रह का बनाना था, फिर सत्रह और अट्ठारह का बनाना था, और लास्ट वाला क्या था हमारा अट्ठारह से उन्नीस का, ठीक है। तो अब आप यहाँ चेक कर लीजिए, पहले हमने सोलह से सत्रह का बनाया, सत्रह से अट्ठारह का बनाया, एंड देन अट्ठारह से उन्नीस तक का हमने बना दिया है। तो आई होप आप लोगों को ये बहुत ही अच्छे से समझ आया होगा। अगर किसी तरह का कोई कंफ्यूजन है, कोई डाउट है मन में, तो आप लोग कमेंट करके अवश्य ही पूछ सकते हैं। आप लोग टिप्पणियां करते रहा करो, वो आपका काम है, ठीक है ना।
और आज के इस वीडियो लेक्चर को मैं यहीं समाप्त करना चाह रहा हूँ, क्योंकि वीडियो लेक्चर फिर हमारा बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा। आते हैं कुछ और इंटरेस्टिंग क्वेश्चन के साथ, ठीक है। तो बने रहिए अपने इस प्यारे से यूट्यूब चैनल COMMERCE ki DUNIYA के साथ। आज के वीडियो लेक्चर के अंदर इतना ही था। Thank you so much, have a good day.